इस विवेक के वीडियो में आप सभी का सौगत है तो दोस्तों आज की सुड़े में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे collectible coins के बारे में जो कि आपको normal circulation में देखने को मिल जाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर coins देख रहे हो यह सभी के सभी normal circulation में coins मुझे मिले हैं दोस्तों और यह coins दोस्तों बहुत ज़्यादा कम दिखाई देते हैं market में यह वाला जो coin देख रहे हो दोस्तों literally मुझे एक बार आज तक मिला है और मैंने तब से इसको collect कर लिया है और उसके बाद से एक भी coin इसके जैसा मुझे market में नहीं मिला दोस्तों तो बात करते हैं अपने अगले coin की तरफ दोस्तों यह जो है सरदार बल्लम भाई पटिल का coin जो 2 रुपे का सिक्का है दोस्तों यह भी आपको normal circulation में देखने को मिलेगा यह वाला जो एक रुपे का सिक्का है दोस्तों यह भी एक अगर आप collection में रखते हैं तो आपके collection की value बढ़ाने वाला coin है दोस्तों ऐसे जो पुराने coin से बहुत ज्यादा इनकी अब demand बढ़ेगे क्योंकि यह जो coins बहुत कम बचे हुए है market में तो दोस्तों यह वाला coin है यह भी normal circulation का है coin और लोक नायक जैप्रकाश नारायन की जन्व सताबदी पर यह coins बनाए गये थे दोस्तों और यह commerce circulation के coin से इनको आप collect करेंगे तो आपके जो collection है उसकी value बढ़ जाएगी दोस्तों तो दोस्तों यह जो coin है संत तुकाराम के उनके उपर बनाए गई थी उनको ऐसा tribute देने के लिए दोस्तों और यह जो coin है normal circulation का है और अभी recently ही यह वाला coin मुझे मिला है इस दोस्तों उसकी जो value बहुत जादा है और दोस्तों यह वाला coin है दोस्तों यह बहुत पहले से मेरे पास है मतलब 2-3 साल पहले यह coin मुझे मिला था और उसके बाद से ऐसा दुबारा coin मुझे मतलब इस type का coin नहीं मिला दोस्तों तो दोस्तों यह coin आप यहाँ पर देख रहे हुए छोटे farmers को dedicate करके यह coins बनाए गये थे दोस्तों और यह coins जो है market में available हैं लेकिन बहुत ही कम दिखाई देते हैं तो अगर आपको यह मिलेंगे तो आप अपने collection में add जरूर करना तो दोस्तों बात करते हैं इस 1 रुपे के coin के बारे में दोस्तों तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो दोस्तों यह वाला coin कितना beautiful है और यह 1975 में बना हुआ है और ऐसे coins दोस्तों बहुत ही कम market में देखने को मिलते हैं अगर आपको देखने को मिल गया market में तो आप तुरंत से ही इसको collect करके अपने collection में add जरू दोस्तों तो दोस्तों यह वाला coin आप यहाँ पर देख रहे हैं संत ध्यानिशर महराज के उपर मतलब उनको ट्राइबट देकर बनाया गया था एक रुपए का coin है दोस्तों तो दोस्तों फिलहाल यही कुछ ऐसे coins है जो मेरे पास collection के लिए available है तो दोस्तों आज मैं आपक 88 का ठीक है और यह दो देख लो दोस्तों यह जो है 2016 का coin है कितना ज्यादा छोटा coin है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो और अगर इसको हम इससे compare करें तो यह इसके सामने 50 पैसे यह फिर 25 पैसे के आसपास का दिख रहा है दोस्तों तो आप समझे सकते हो कि जैसे जैस इससे महंगाई बढ़ी है और इन जो सिक्को की कीमत घटी है तो इनका size भी घट गया है दोस्तों और इसके साथ ही अगर आपके पास कुछ ऐसे coins भी अगर आपको collection में मिल जाते हैं तो बहुत जाद अच्छी बात है दोस्तों क्योंकि यह जो coins हैं foreign के coins हैं और यह जो coin है दोस्तों मुझे ऐसा पांच रुपए मिला था यह एक पांड है आप यहाँ पे देख लो यह एक पांड है मुझे एक यह मतलब पांच रुपए के exchange में मिला था दोस्तों तो आप समझे सकते हो कि आपको मतलब हो सकते हैं और यह वाला 10 रुपए के exchange में मिला था दोस्तों और ये वाला जो coin है थोड़ा Mule Coin है क्योंकि आप यहां पर देखेंगी कि यह देखिए, ये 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 देखिए, ये जो coin है दोस्तों थाइलैंड का coin है, ये यूका होगा शायद 1 pound है तो और यह Singapore का coin है दोस्तों और ये वाला जो है Russia का coin है दोस्तों, तो अगर आपको पास ऐसे भी coins मिल जाते हैं तो आप collect कर सकते हो और उमीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगे होगे वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like करके चैनल को subscribe कर दो और मिलते हैं अगले वीडियो में bye bye have a great day